हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सबके साथ आया हूं और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं लसा और मसा, LCM एंड HCF। अब LCM HCF बहुत सारे नामों से जाना जाता है, उन सारे नामों को पहले एक नजर डालते हैं। लसा लघुत्तम समापवर्तक, आपको लसा प भी लिखा हुआ मिलेगा, लघुत्तम समापवर्तक। मसा मतलब महत्तम समापवर्तक, हिंदी वाले ध्यान दीजिएगा। और इंग्लिश वाले के लिए क्या क्या नाम है इसका, तो आप कहेंगे एलसीएम का क्या क्या नाम है, तो एलसीएम, और इसको पूरे नाम क्या होता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। क्या नाम है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। <clears throat> अब HCF की बात करते हैं तो HCF के बारे में बहुत सारे नाम है। HCF मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक। और इसके बाद क्या होता है, highest common factor, sorry multiple नहीं फैक्टर। इसको और भी बोलते हैं जीसीडी, मतलब ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर, और बोलते हैं जीसीएफ, ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर। हिंदी में आपको बता दिया क्या, महत्तम समापवर्तक, और एलसीएम को लघुत्तम समापवर्तक। हम वन बाय वन दोनों चीजों को लेकर आएंगे। और एक बात बता दूं, थोड़ा सी क्लास में लेट हुआ है, मैं लेट पहुंचा हूं, मतलब आज थोड़ी सी लेट हुई है, या फिर आप कहीं लेट हो गई है तो फिर थोड़ी सी और ज़्यादा की क्या बात है। तो चलिए, आपको असाइनमेंट टाइम पे मिल जाएगा इस बार, इसका इश्यू नहीं रहेगा। तो आपको आज LCM HCF का क्लास कीजिए, इसके जितने भी असाइनमेंट है ऑलमोस्ट इसका असाइनमेंट रेडी हो गया और आपको अराउंड 290 प्लस क्वेश्चन इसमें मिलने वाले हैं। कितने क्वेश्चन मिलने वाले हैं, 290 प्लस क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जिसमें एक सेक्शन एलसीएम का है, दूसरा सेक्शन HCF का है, तीसरा सेक्शन मिसलेनियस का है और चौथा सेक्शन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का है। तीन सेक्शन आपका प्रैक्टिस के लिए और चौथा सेक्शन ये चेक करने के लिए कि आप कितना तक कवर कर रहे हैं, कितना सीखे हैं, क्योंकि चौथे सेक्शन का मैं सॉल्यूशन जनरली नहीं कराता हूं, एक दो क्वेश्चन करा देता हूं, इसमें से कुछ कुछ क्वेश्चन मैं सिलेक्ट करके आपको सॉल्यूशन कराता हूं, ताकि आपको ये नहीं लगे कि ये नए टाइप का सवाल आपके सामने आ गया है। तो जो बच्चे पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं, जो बच्चे पहली बार मुझे जान रहे हैं, आपसे रिक्वेस्ट है आप मेरे साथ जुड़िए। अभी जो भी चीजें मैं आपको पढ़ा रहा हूं एकदम बेसिक से स्टार्ट करूंगा, जैसा कि मैं पहले भी करता हूं, और लेवल हम बहुत ऊपर तक लेकर चलेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे एलसीएम से। क्या चीज से? एलसीएम से। एलसीएम क्या बताया मैंने, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। नाम इसका ध्यान दीजिएगा, नाम क्या है इसका, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। अब देखिए इसमें एक वर्ड आया है, क्या है, लीस्ट। दूसरा वर्ड क्या है, कॉमन, और तीसरा वर्ड क्या है, मल्टीपल। यहीं से इसकी परिभाषा निकल कर आती है।
लिस्ट सबसे छोटा, लिस्ट मतलब क्या होता है? छोटी, और कॉमन मतलब जो दोनों में प्रेजेंट हो या फिर जितने भी बात हो रही हो उसमें जो सब में प्रेजेंट हो उसको बोलते हैं कॉमन। और क्या बोलते हैं मल्टीपल? मल्टीपल को क्या बोलते हैं आप? गुणनखंड, ये गुणज बोलते हैं। मल्टीपल को क्या बोलते हैं? गुणज। अब एक सवाल लेते हैं कि 12 और 18 का अगर एलसीएम, 18 नहीं करते हैं इसको 20 करते हैं, 12 और 20 का LCM आपको पता करना है, ये सवाल है। तो बहुत सारे तरीके होते हैं। सबसे पहले हम वो तरीका देखेंगे जो इसके नाम से निकल कर आया है, फिर उसमें हम छटाई कटाई करेंगे जिसको आप शॉर्टकट और ट्रिक्स वगैरह बोलते हैं, वो सब हम बाद में आएंगे। पहले कॉन्सेप्ट, मैंने बोला लीस्ट कॉमन मल्टीपल ही LCM कहलाता है। अगर इस दोनों संख्या का LCM मुझे निकालना है तो मुझे लीस्ट कॉमन मल्टीपल पता करना होगा। कहने का मतलब इसका ऐसा मल्टीपल पता करना होगा जो कॉमन भी हो और सबसे छोटी भी हो। फर्स्ट नंबर में इसका क्या पता करना होगा? मल्टीपल। सेकेंड नंबर में कॉमन और थर्ड नंबर में लिस्ट भी होना चाहिए। अब देखिए इसका मल्टीपल लिखेंगे, कहने का मतलब 12 का आप टेबल लिख लीजिए, ठीक है, तो कितना आ गया? ये सब टेबल में आ रहा है ना, ठीक। अभी यह देखिए 20 का टेबल लिख रहा हूं तो कितना हो जाएगा? 20, 40, 60, 80। देखते जाइएगा टेबल का अंत नहीं है। आपको पता है टेबल हम पढ़े थे तो 10 तक पढ़े थे, लेकिन 11 12 बहुत आगे चलने वाले हैं, बहुत दूर चलेंगे। आप ध्यान दीजिए कि कोई एक ऐसा नंबर मिला जो दोनों में प्रेजेंट है, तो आप कहेंगे हाँ सर एक नंबर मिला है, और वो नंबर क्या है? 60 है। मतलब एक नंबर आपको मिला है 60 है। तो सबसे पहले आपने मल्टीपल लिखा दोनों का। अब आपने पता किया कॉमन क्या है, तो कॉमन पता चला 60 है। थोड़ी सी आगे बढ़ेंगे इसके मल्टीपल में तो दर, इसका 10वां मल्टीपल 120 मिलेगा, उसके आगे और भी मिलेगा, और इसका एक मल्टीपल 120 भी मिलेगा और भी मिलेगा। एक दूसरा मल्टीपल जो आपको मिलकर आ गया क्या हो गया? 120। इसी तरह से और बढ़ेंगे तो इसका एक मल्टीपल आपको मिलेगा 180 और इसका भी एक मल्टीपल मिलेगा 180। मतलब पहला जो कॉमन मल्टीपल मिला है वो क्या मिला है? 60। उसके अगला क्या मिला है? 120। उसके आगे क्या मिलेगा? इस तरीके से मल्टीपल भी बहुत सारे मिलने वाले हैं। तो पहला का स्टेप तो आपने कर लिया, दूसरा स्टेप कर लिया, कॉमन आपने निकाल लिया, ढेर सारे आ रहे हैं। अब बात होती है कि इसमें LCM होगा क्या, ये होगा या फिर ये होगा, फिर या ये होगा। तो जैसे ही लिस्ट की लगा दिया है तो आपको बताना इसमें सबसे छोटी कौन है। तो इसमें सबसे छोटा जो मल्टीपल है, जो कॉमन है दोनों में, इन तीनों बातों को सिर्फ यही एक है जो मान रहा है। और सारी चीजें हमें इस बातों को, सब बातों को एक साथ नहीं, सब बात जब वैलिड हो रही है सारे जगह पे, यही एक नंबर है जो मल्टीपल भी है, कॉमन भी है और लिस्ट भी है। तो हमारा LCM क्या कहलाएगा? लघुत्तम समावर्तक क्या कहलाएगा? 12 और 20 का तो कहलाएगा 60। ये बात क्लियर है?
ये एक सिंपल मेथड है जहां से आप एलसीएम निकालते हैं, ठीक है ना। ये एक ऐसा मेथड है जहां से हम निकालते हैं एलसीएम, और एलसीएम क्या निकल कर आ गया, ये निकल कर आ गया। नोटिस करना, एक दो एग्जांपल और ले रहे हैं हम, आपने ध्यान दिया, याद रखना। पहला एग्जांपल मैंने लिया था उसमें 12 और 20 था नंबर, एलसीएम आया था 60। एक नंबर कुछ और ले रहे हैं हम इसी टाइप के, वो नंबर हम क्या ले रहे हैं, बोलिए कुछ नंबर। अच्छा आप लोग बोल नहीं सकते हैं, नहीं कोई बात ना, थोड़ा सा और वेट कीजिए, थोड़ी सी और मेहनत है, उसके बाद हम लाइव आएंगे जहां पे आप बोल सकेंगे और आपकी बातें मैं सुनूंगा भी और उसको यहाँ पे करूंगा भी। एक नंबर ले रहे हैं 17 और दूसरा ले रहे हैं 85। आप मुझे बताइए 17 का जब मल्टीपल लिखेंगे तो 17 आएगा, 34 आएगा, 51 आएगा, 68 आएगा, 85 आएगा और भी आएगा। आपने यहां पे निकाला 85, दूसरा कितना आएगा 170, और भी बहुत सारी चीजें आएंगी। तो जैसे ही आपको क्या करना है कि जैसे ही आपको एक कॉमन नंबर मिल गया तो आपको रुक जाना है, और चूंकि आप स्टार्टिंग में ही जब कॉमन नंबर मिलेगा उस जगह पे आप रुकेंगे तो वही सबसे छोटा हो जाएगा। आप देख लीजिए इससे छोटा मल्टीपल इसका है ही नहीं। तो यहां पे जो एलसीएम निकल कर आया, इन दोनों का जो एलसीएम आया वो क्या आया, एक एटी फाइव। जब 17 और 85 का लिया तो 85 आया। एक और लेते हैं, ठीक है, उसके बाद कुछ इस पे क्लियर करेंगे। 5 का ले लीजिए और 15 का ले लीजिए, 5 नहीं 15 नहीं, इसको 10 कर दे रहे हैं। आप मुझे बताइए 10 का मल्टीपल कितना होगा, तो कहेंगे सर 10, 20, 30 और 40, इस तरीके से जाएंगे। 15 का लेंगे तो आएगा 15, 30, 45, इस तरीके से जाएंगे। आप देखिए एक जो नंबर जो है 30 ये कॉमन आ गया है और यही सबसे पहले कॉमन है, सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल 30 है। इसका मतलब इसका एलसीएम की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो कहेंगे सर 30 हो जाएगा। मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि जो एलसीएम होता है, जो एलसीएम होता है वो हमेशा सबसे बड़ी संख्या के बराबर होगा या फिर इससे बड़ा होगा। ध्यान देना है, एलसीएम एक ऐसी संख्या होगी जो सभी संख्याओं से, जिसका आप एलसीएम निकाल रहे हो उन सभी संख्याओं में जो सबसे बड़ी संख्या है या तो उसके बराबर होगी या उससे भी बड़ी होगी। क्लियर? पहला पॉइंट याद रखना है। एलसीएम कभी भी किसी भी संख्या का एलसीएम उन संख्याओं में से जो सबसे बड़ी संख्या होती है उसके बराबर होती है या फिर उससे बड़ी होती है। पहला पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, एलसीएम एक ऐसा नंबर होता है जो सारे संख्याओं का मल्टीपल होता है। इसका मतलब इन दोनों संख्या से एलसीएम को बराबर बराबर काटा जा सकता है। अब देखिए 10 को से काटेंगे 30 को 3 मिलेगा और 15 से काटेंगे 30 को 2 मिलेगा। मतलब एलसीएम एक ऐसा नंबर है जो अपने सारे संख्याओं से क्या होता है, पूर्णतः विभाजित होता है, पूर्णतः विभाजित होता है, कंप्लीटली डिविजिबल। ध्यान रखना है, हिंदी वाले मीडियम वाले बहुत पिछले बार नंबर सिस्टम में आप लोग शिकायत किए थे, कुछ शिकायत आ गई थी मेरे पास कि सर थोड़ा सा हिंदी ज़्यादा आप बोल दिए थे। जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे उनको थोड़ी दिक्कत हो जाती है और हिंदी ज़्यादा करने पे और इंग्लिश अगर ज़्यादा कर दूं तो फिर दिक्कत हो जाती है हिंदी मीडियम वालों को, बच्चों को। तो कोशिश है कि बैलेंस करके चला जाए, हालांकि बैलेंस बहुत ख़राब चीज़ है, बैलेंस होना बड़ा मुश्किल है, लेकिन हो जाता है, धीरे धीरे आप भी सीख जाएंगे। मैं ज़्यादा इंग्लिश नहीं यूज कर रहा हूँ, सिर्फ टर्म्स को ही इंग्लिश में बोल रहा हूँ, कुछ ऐसा सेंटेंस फ्रेम करके इंग्लिश में नहीं बोल रहा हूँ जहाँ पे आपको दिक्कत हो। और हिंदी वालों के लिए भी बता रहा हूँ, आप लोग थोड़ा सा चीज़ें सीखिए, थोड़ा सा बैलेंस कर लेंगे हम लोग सब मिलकर। तो चलिए अब बात करते हैं कि एलसीएम निकालने का क्या कोई और तरीका है। अगर एग्जाम में आता है तो इस मेथड से हम एलसीएम निकालेंगे तब तो बड़ा पंगा होने वाला है। तो देखिए दूसरी मेथड क्या है। अभी आपको मैंने एक बात बताई कि एलसीएम में जो एलसीएम निकल कर आता है दो नंबर का, वो एलसीएम क्या होता है? तो कहेंगे सर वो एलसीएम उन दोनों नंबरों से कंप्लीटली डिविजिबल होता है। ध्यान देना है, मतलब मैंने जब 12 और 20 का एलसीएम निकाला था तो आया था 60। बहुत अच्छे तरीके से देखिए, एलसीएम क्या आया था तो कहेंगे सर 60 आया था दोनों के लिए। अब इस एलसीएम को 12 से भाग देंगे तो क्या बचेगा 5, और 20 से भाग देंगे तो क्या बचेगा 3। ध्यान देना है, 12 को भाग दिए हम, 12 से भाग दिए इसको तो मिला 60, मिला कि नहीं मिला, और 20 से भाग दिए इसको तो 3 मिला। एक काम करते हैं, छोटा सा एक काम करते हैं, देखते हैं कि अगर इससे 5 हटाते हैं तो क्या मिलता है और इससे 3 हटाते हैं तो क्या मिलता है। तो आप कहेंगे सर इससे अगर 3 हटाएंगे तो फिर 20 मिल जाएगा और इससे 5 हटाएंगे तो फिर 12 मिल जाएगा। तो एक बार फैक्टर मेथड की ओर बढ़ने की कोशिश करते हैं, फैक्टर निकालने की कोशिश करते हैं। तो आपको पता चल गया 2 गुने 2 गुने 3 इसको हम लिख सकते हैं और 20 को क्या लिख सकते हैं, तो कहेंगे सर 2 गुने 2 और गुने 5। देखिए यही 3 हमें यहां एक जगह निकला था और यही 5 हमें एक जगह निकला था, निकला था। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर इस 3 और 5 को एक साथ किया जाए तो हमारा 15 तो मिल रहा है, दोनों को गुना करते हैं तो, और यहां 60 बनाने के लिए हमें 4 चाहिए, दोनों जगह पे देखिए 60 ही था। मतलब यहां 4 कहां से लाएंगे, आपके पास तो 4 या तो यहां है या तो यहां है, या कहिए यहां है या फिर यहां है। तो इसका एक नया मेथड यहां से होता है ये कि जो कॉमन फैक्टर है उसको आप बाहर ले लीजिए, कॉमन फैक्टर को बाहर ले लीजिए और किसी भी तरीके से दोनों नंबर का जो कॉमन फैक्टर है उसको बाहर कर दीजिए किसी भी तरीके से। तो इसको आप लिखेंगे 4 गुना 3 और इसको लिखेंगे 4 गुना 5। बड़े अच्छे से देखिएगा, यहां पे कुछ ऐसी चीजें मैं बताने जा रहा हूं जिसपे डायरेक्टली जो टर्म्स, जो वर्ड यूज किया जाता है एग्जाम में। अब बात करते हैं कि इसको थोड़ा सा रोक रहा हूं, आप देखिए कि अगर पांच और सात का आपसे एलसीएम पूछा जाएगा तब आप कहेंगे सर पांच का मल्टीपल हमें लेना होगा, तो एक मल्टीपल आएगा पैंतीस और सात का भी एक मल्टीपल आता है पैंतीस, इसके पहले कोई मल्टीपल कॉमन नहीं आती है। ध्यान दीजिए पांच और सात में एलसीएम आ गया आपका कितना, थर्टी फाइव। अच्छा बात करते हैं कोई और दूसरा नंबर पांच और तीन की, तो कहेंगे सर पांच में मल्टीपल एक पंद्रह होता है और तीन में भी मल्टीपल एक पंद्रह होता है और यही सबसे छोटा मल्टीपल है। एक और लेते हैं सात और ग्यारह ले लेते हैं, यहां पे मिलेगा सेवेंटी सेवन और यहां भी मिलेगा सेवेंटी सेवन और यही एलसीएम हो जाएगा। अब ध्यान दीजिए मैं जो सेट ले रहा हूं नंबर्स का, जो मैं सेट ले रहा हूं नंबर्स का, उन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, ये को प्राइम नंबर हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? आपस में दोनों एक दूसरे के लिए क्या है, प्राइम नंबर्स है। तो जब भी प्राइम नंबर्स एक साथ जुड़ता है तो उसका जो एलसीएम होता है क्या होता है, डायरेक्टली गुणनफल होता है। देखिए सात गुना पांच पैंतीस, पांच गुना तीन पंद्रह और सात गुना ग्यारह सतहत्तर। तो अगर किसी तरीके से इन दोनों नंबर्स को आप प्राइम बना देते हैं तो आप कहेंगे सर फिर तीन और पांच के एलसीएम हम कह देंगे पंद्रह और ये जो कॉमन है ये कॉमन कॉपी हो जाएगा। समझाने का तरीका बता रहा हूं इसलिए क्योंकि इस पर डायरेक्टली सवाल पूछता है इसी तरीके से फ्रेम करके। तो आपको ये पता चला कि जब अगर एलसीएम हमें निकालना है और अगर हम फैक्टर की मेथड से निकालते हैं तो जो भी दोनों जगह पे कॉमन है उसको हम बाहर कर लेंगे, जो नंबर बचेगा वो ऑटोमेटिकली को प्राइम नंबर बचेगा, ऑटोमेटिकली को प्राइम नंबर बचेगा, सह अभाज्य संख्या बचेगा। और इन दोनों संख्याओं को जब गुना कर देंगे तो वही उस बचे हुए संख्या का एलसीएम होगा जिसको कॉमन से गुना करेंगे तो पूरे संख्याओं का एलसीएम देगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अब एक और विधि है जो आप लोग पढ़ते हैं, है यही चीज सारी जगह, लेकिन एक विधि है जिसको आप पढ़ते हैं वो भी आपको बता रहा हूं। ऐसा ना कहें कि सर वो तो छूट गया, क्योंकि बहुत लोगों का प्रैक्टिस उसी पे है। अब जैसे एलसीएम आपको निकालना है कितना, बारह का, अठारह का और तीस का, तो आप लोग क्या करते हैं इस तरीके से चीजें लिख देते हैं। अब ये क्या होता है वो बताता हूं आपको, वो होता क्या है। इसमें करते क्या है, जो एक नंबर लेते हैं सबसे छोटा जिससे हम सबको काट सके, एक ऐसा नंबर ढूंढने की कोशिश करते हैं जिससे तीनों को काटा जा सके। वो नंबर क्या होता है, कॉमन फैक्टर। अभी बताया था फैक्टर मेथड से क्या करते हैं, बारह को फैक्टर करेंगे तो लिखेंगे दो गुना दो गुना तीन, अठारह को लिखेंगे क्या, दो गुना तीन गुना तीन, और तीस को क्या लिखेंगे, दो गुना तीन गुना पांच। तो ये जो दो है यही सबसे पहले हम पता करने की कोशिश करते हैं। जैसे ही हमें पता चल गया ये दो है, हमेशा कोशिश करते हैं छोटी संख्या शुरू करें, दो तीन, प्राइम नंबर से। जब प्राइम नंबर खत्म हो जाता तो आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसमें एक मिस्टेक का डर रहता है। अगर आप प्राइम नंबर छोड़ के दो की जगह चार से लगा देते हैं तो मिस्टेक हो जाएगा, क्योंकि चार से यहाँ पे कोई नहीं कट रहा है। लेकिन अगर आप तीन से लगा देते हैं, तीन से भी सब कट रहा है। लेकिन कहने का मतलब कोई दो नंबर ही अगर चार से कटता है, यहाँ सोलह रहता तो आप चार से लगाते ये दोनों कट जाता, ये नहीं कटता, उसमें गड़बड़ हो जाती। गड़बड़ क्या होती, दो से तो तीनों कट रहा है, ये दो हमारा छूट जाता, तो मिस्टेक होने का चांस था।
अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मैं बोल रहा हूं कि दो से डिवाइड करेंगे। अब दो से डिवाइड करना मतलब दो आप निकालना चाह रहे हैं, कॉमन जो चीजें हैं वो आप निकालना चाह रहे हैं, वही कॉमन चीजें आप निकाल कर आपको पता चला कि ये जो बारह है ये दो गुना छह लिखा गया, इसको अठारह को दो गुना नौ लिखा गया और तीस को दो गुना पंद्रह लिखा गया। अब देखिए इसके आगे कोई और कॉमन है तो कहेंगे हाँ सर तीन एक कॉमन मिल रहा है, तो तीन यहां से भी आप चेक कर सकते हैं, तो तीन से डिवाइड कीजिए, वो आपको समझा रहा हूं वहां से, आपको करना डायरेक्टली यहां से दो से ट्राई करना, तीन से। सबसे पहले वो नंबर ढूंढना है जो तीनों में कॉमन है, तो तीन से करेंगे तो तीन दूना छह, तीन तीन नौ और तीन पचे पंद्रह। अब देखिए तीनों में कुछ भी कॉमन बचा नहीं बचा, वन को नहीं करना क्योंकि वन को फाइनली गुना भी करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, तो वन को नहीं निकालेंगे। अब बात करते हैं कि क्या कोई ऐसा नंबर है जो सिर्फ दो में कॉमन है, किसी दो में, तीन में तो कोई कॉमन बचा नहीं, तो दो में कॉमन रहेगा तो हम उसको भी डिवाइड करेंगे, दो में है नहीं तो अब जब सब अकेला अकेला बच जाएगा, को एक दूसरे के लिए हर कोई को प्राइम कहलाएगा, तो इस कंडीशन पे जरूरी नहीं है बात आगे छेड़े, इसी को डायरेक्टली यूज कर लेंगे इस नंबर को, क्योंकि अब दो से लगाएंगे तो एक ही लगेगा, तीन से लगाएंगे तो यही लगेगा सिर्फ, और पांच से लगाएंगे तो यही लगेगा, तो यहाँ दो तीन पांच ही आना है, तो इन सारे नंबर को हम गुना कर लेंगे। हमने बताया था क्या, जो कॉमन आएगा ये दोनों हमारा कॉमन आ गया है, तो इन दोनों को तो गुना करेंगे ही आपस में, और जो इसके बाद जो रिजल्ट है उसको को प्राइम बना देना है। कुछ इस, इस तरीके से इसको कंटिन्यू फैक्टर करना, काटने की कोशिश करना कि बचा हुआ चीज को प्राइम बन जाए, और इस कंडीशन में फिर सारे को लाकर गुना कर देंगे तो हमारा ये क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा। यहां पे देखिए क्या हुआ है, दो कॉमन आया है, फिर तीन कॉमन आया है, यहां से क्या बचा है तो कहेंगे सर दो, यहां से क्या बचा तीन, और यहां से क्या बचा पांच। तो ये हमारा मेथड है, आप इस मेथड को फॉलो करते हैं। अब मैं बता रहा हूं कि इन सारे मेथड को फॉलो नहीं करना है। ये मेथड वो चीजें हैं जिसके लिए थी जहां से आप कॉन्सेप्ट सीखते हैं, जहां पे आपको कॉन्सेप्ट का थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है और जहां से आपको बात समझ में आती है। जब आप इतना तक बात समझ गए हैं, जितनी चीजें भी बताए हूं इसी चीजें को थोड़े थोड़े सब जगह से अगर चुराते हैं तो आप कुछ और सीख जाएंगे। और वो क्या सीखेंगे वो देखिए। अभी आपको मैंने बोला कि कभी भी दो नंबर का एलसीएम जो होगा, आपको मैंने बोला बारह है, पंद्रह है, ठीक है, और कितना है, चलिए तीस ले लेते हैं। मैंने बोला कभी भी कोई भी दो नंबर का जो एलसीएम होगा वो नंबर या तो सबसे बड़ा नंबर के बराबर होगा, मतलब एलसीएम जो होगा सबसे बड़ा नंबर के बराबर होगा, या उसका कोई गुणनफल होगा उससे भी बड़ा होगा। क्लियर है? दोनों चीजें आपको दिखाया मैं, बोला कि दोनों जो सबसे बड़ा नंबर है उससे भी बड़ा होगा और गुणनफल होगा, ये तो फिक्स है। एलसीएम की बात हो रही है, लसा की बात हो रही है, तो गुणनफल तो होना है। अब आप मुझे बताइए कि इसमें करेंगे कैसे फिर इसमें, तो आपको करना क्या है कि जो सबसे बड़ा नंबर है इसको ले लेना है।
LCM निकालने का तरीका ध्यान से देखना, इस तरीके में रिटर्न कुछ नहीं है कि आपको स्टेप्स लिखा दूं मैं, आप समझिए क्या है। LCM के लिए सबसे बड़ा नंबर आंख बंद करके ले लेना है। अब आप बात कीजिए कि क्या इस नंबर के जितने भी फैक्टर हैं, ये दिमाग में करना है आपको। जैसे इस नंबर का फैक्टर फिलहाल के लिए मैं लिख दे रहा हूं आपको, आप मुझे बताइए इसके सारे फैक्टर इसमें प्रेजेंट हैं कि नहीं है? हैं तो इस नंबर की कोई जरूरत नहीं, काम खत्म हो गया। इस नंबर के सारे फैक्टर हैं इसमें, हैं तो ठीक है, ये भी खत्म हो गया, यही LCM हो जाएगा। अगर नहीं है तो जो छूटा हुआ है उसको लाना है। अब कैसे पता चलेगा क्या छूटा हुआ, कैसे पता चलेगा क्या लाना है? तो आप मुझे बताइए, ये नंबर में चार आता है, यहां दो ही है, चार बनाने के लिए एक दो और चाहिए, चार के साथ तीन आता, तीन है तो यही आपका LCM हो गया। ठीक है, ये आपका LCM हो गया। एक और नंबर लीजिए, पंद्रह, पच्चीस और सत्तर। कितना बोला मैंने? पंद्रह, पच्चीस और सत्तर। आपको बोला कि LCM कैसे निकालेंगे, तो आपको मैंने बोला सर सत्तर आप ले लेने बोला था तो मैंने ले लिया। अब मैं ये नहीं कर रहा हूं। आप मुझे बताइए सत्तर में क्या है, तो कहेंगे सर चौदह पांच, कुछ भी बोल दीजिए, दो का गुना करके। पांच क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि यहां भी पांच है, यहां कितना पांच है? कहेंगे सर दो पांच है। सत्तर में कितना पांच है? एक, दो पांच होना चाहिए। सबको इसमें शामिल होना जरूरी है, सबसे ये कटना जरूरी है, इसलिए हम सबको इसमें लाएंगे। एक पांच हमें इससे मिल गया, यहां दो पांच है तो दो पांच आ गया। यहां पे तीन और पांच है, पांच तो इसमें ऑलरेडी है, क्या तीन इसमें कहीं प्रेजेंट है? नहीं है, तो तीन से गुना कर देंगे और ये हो जाएगा क्या? LCM. समझिएगा बात को। 120 और 375, देखिए मैंने बोला LCM निकालेंगे तो क्या करेंगे आप, तो मैंने बोला 375 आपको सबसे बड़ी संख्या को ले लेना है। आप बताइए 375 में पांच है ना, इसमें भी पांच है तो पांच की जरूरत नहीं पड़ी। इसमें तीन है कि नहीं, तो कहेंगे सर हाँ है, तीन है ना, इसमें भी तीन है, तो इसमें तीन मिल गया तो तीन से हटाएंगे तो चालीस बचेगा, पांच भी ले चुके हैं, पांच से हटाएंगे तो कितना बचेगा, आठ बचेगा। और वैसे भी आप देखना चाहेंगे तो इसमें दो कितनी बार है, तीन बार है, मतलब आठ है और आठ यहाँ कहीं है ही नहीं, तो आठ को गुना कर लिया और ये आपका LCM हो गया। किसी भी तरीके से अब आप हर जगह नोटिस की जो मैं चीजें बताया हूं, अभी जस्ट मैंने बोला था आपको कि LCM जो भी होगा या तो सबसे बड़ी संख्या होगा या फिर उससे भी बड़ी, साथ में उसी का गुणनफल होगा। देखिए सत्तर का गुणनफल है कि ना, सत्तर का पंद्रहवां गुणनफल ही LCM आया है। यहां पे LCM निकाला था तो क्या आया था, तीस का दूसरा गुणनफल, तीस से बड़ा। यहां क्या है, तीन सौ पचहत्तर का आठवां गुणनफल, मतलब LCM सबसे बड़ी संख्या का गुणनफल ही होगा, ये फिक्स है। पहला गुणनफल होगा तो सबसे बड़ी संख्या के बराबर होगा और इसके अलावा कोई भी गुणनफल हुआ तो बड़ी संख्या से भी बड़ी होगी। क्लियर? चलिए, तो ये मेथड को आपको ट्राई करना है, ये मेथड से आपको प्रैक्टिस करना है ताकि एग्जाम में आप इसी तरह के मेथड को अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर रहे हैं कि अगर LCM डेसिमल नंबर का पूछ देता है आपके सामने, अगर LCM आपसे डेसिमल नंबर का पूछेगा, फ्रैक्शन का पूछेगा, इन सारी चीजों में LCM कैसे करेंगे वो सब हम बता देंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे LCM डेसिमल नंबर का। किसका? डेसिमल नंबर का। तो डेसिमल नंबर का LCM कैसे निकालेंगे? तो आप बताइए कि अगर डेसिमल नंबर दे देगा 0.6, 1.8, देखना है बड़े अच्छे से, और ले लेते हैं 1.5, चलिए यहां पे एक और ले लेते हैं 0.24। सबसे पहले जो आपका स्टेप्स होता है, जो सबसे पहले आपका काम होता है कि डेसिमल के बाद, दशमलव के बाद, दशमलव के बाद सारे संख्याओं का जो डिजिट्स है, दशमलव के बाद सारी संख्याओं में जो डिजिट्स है वो बराबर करना है। यहां कितना डिजिट्स है? दो। अंक कितना है दशमलव के बाद? दो। तो यहां पे एक है तो अपने मन से आप जीरो लगा सकते हैं। यहां भी एक है, दो बन गया, यहां भी एक है, दो बन गया। अब सारे जगह दशमलव के बाद सिर्फ दो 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 अंक हैं, तो आप क्या कीजिए, दशमलव को हटाइए दिमाग से और इसको आप कहिए कि ये 60 रहा, ये 180 रहा, ये 150 रहा और ये 24 रहा। अब आपको बताना है इसका LCM क्या होगा। तो मैंने क्या बोला था LCM के लिए, क्या बोला था? सबसे बड़ी संख्या को लेना है, सबसे बड़ी संख्या को लेना है, सबसे बड़ी संख्या 180। अब आप डायरेक्टली आप यहां से देख रहे होंगे 60 से तो 180 कटेगा, हमें इसकी कोई मतलब नहीं है। अब देखना यहां पे 6 है, 4 है, यहां पे 6 है और 30 साथ में, 30 में 2 ही आता, 4 नहीं आता है। इसका 4 लाने के लिए एक 2 से गुना करना पड़ेगा, इसका काम खत्म, इसकी जरूरत नहीं पड़ी। अब 150 में 0 0 मैच कर गया, कोई बात नहीं। 15 का 3 इसमें मैच कर रहा, 3 है, 5 कहीं नहीं है तो एक 5 लगा दिया और ये आपका LCM निकल कर आ गया कितना, 1800। अब ध्यान से देखिए, इसके बाद क्या करना है, ये तो आपने किसका निकाला, इसका निकाला, ये तो दिया हुआ ही नहीं था, दिया हुआ तो ये था। तो आप ध्यान दीजिए कि आपने सब डेसिमल के बाद दो डिजिट बनाया था, डेसिमल के बाद दो डिजिट बनाया था, यहां भी डेसिमल के बाद दो डिजिट होना चाहिए, मतलब दो डिजिट पहले डेसिमल लगाएंगे और ये रिजल्ट क्या आएगा, 18.00, या फिर इसको आप लिख सकते हैं डायरेक्टली 18, और यही इसका LCM है। पकड़ में आई बात? देखिए मैं क्या बोला, मैंने बोला आपको डेसिमल का डिजिट में अब जब आपको LCM निकालना है, लिस्ट कॉमन मल्टीपल निकालना है, लघुत्तम समापवर्तक निकालना है, लघुत्तम निकालना है, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले डिजिट्स जो डेसिमल के बाद हैं, जो अंक डेसिमल के बाद है, सब में चेक करेंगे बराबर है कि नहीं। अगर नहीं है तो हम बराबर करेंगे उसे, और उसके लिए हम जीरो का इस्तेमाल करेंगे, जीरो लगाएंगे, क्योंकि दशमलव के बाद आप जीरो लगा सकते हैं आखिरी में। उसके बाद दशमलव को भूलेंगे और LCM निकालेंगे और वापस जब रिजल्ट जो आएगा उसके साथ दशमलव का वही तरीका अपनाएंगे, जहां पे था पहले वही लगा देंगे। क्योंकि सब में हमने बराबर कर रखा है तो LCM में भी बराबर होना चाहिए, सीधी बात। अब बात करते हैं कि LCM क्या सिर्फ डेसिमल का पूछता है, LCM क्या सिर्फ इन तरह की चीजों का पूछता है, मतलब नॉर्मल नंबर्स का। LCM आपका एक्सप्रेशन का भी पूछ सकता है, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन आपसे पूछ देगा। LCM बताइए, LCM of x square minus five x plus six and X square minus four x plus four. तो इस तरह के सवाल में LCM kaise nikaleंगे, तो आपको क्या करना होगा, फैक्टर मेथड यूज करना होगा। ध्यान रखना, इसमें फैक्टर मेथड यूज करना है। इसको जब फैक्टर आप करेंगे तो आएगा x माइनस टू और x माइनस थ्री। और हम क्वाड्रेटिक लेकर, क्वाड्रेटिक जब लेकर आऊंगा, द्विघात समीकरण लेकर आऊंगा, तो आपको बताऊंगा इसको कितना इतना फास्ट फैक्टर कैसे करते हैं। ये ऐसा नहीं कि छोटा इसलिए फास्ट हो रहा है, इससे बड़े बड़े चीजों को आप बहुत आसान तरीके से क्या कर सकते हैं, फैक्टर कर सकते हैं। अब देखिए आपको पता चल गया सवाल कुछ नहीं था, सवाल क्या था, x minus two into x minus three और x minus two into x minus two का फैक्टर। अब कहेंगे सर यहाँ पे आप वो नियम लगा सकते हैं क्या जो बड़ा वाला नियम था, LCM तो आप निकाल लेंगे आराम से। क्या बताया थे LCM, जो कॉमन है इसको ले लेना है एक साथ और जो बचेगा उसको कॉपी कर देना है, तो ये आपका क्या हो गया, LCM हो गया। लेकिन आप सोचेंगे कि सर जो आपने बताया मेथड अभी कि सबसे बड़े को लेंगे वो अगर अप्लाई करना चाहते हैं मेथड तो कैसे अप्लाई करेंगे? तो आप मुझे बताइए दोनों में बड़ा कौन है? आप कहेंगे सर ये तो मुश्किल है बताना, डिपेंड करता है एक्स क्या है। बिल्कुल, तो आप किसी एक को ले लीजिए, बड़े मान लीजिए, क्या फर्क पड़ता, हम तो घूम फिर के मल्टीपल पे रह आने वाले हैं। अरे बड़ा नंबर लेंगे तो मल्टीपल छोटा मिलेगा, छोटा नंबर लेंगे तो बड़ा नंबर, बड़ा मल्टीपल मिल जाएगा। तो मैं किसी एक को ले ले रहा हूं, मैंने इसको ले लिया कि x माइनस टू और x माइनस थ्री। मैंने बोला x minus two x minus three हमारा LCM होना चाहिए, तो चलिए इसके लिए तो बात सही हो गया, इसके लिए सही है कि नहीं? तो कहेंगे सर यहाँ x माइनस टू दो बार आया हुआ है, जबकि मेरे पास एक ही है, तो एक मुझे और लगाना पड़ेगा। लीजिए मैंने स्क्वायर कर दिया, तो ये काम खत्म हो गया। आप अगर इसको पहले लेते तो मैं बोलता कि x minus two into x minus two है LCM, तो इसके लिए बात ट्रू हो जाती, लेकिन इसके लिए बात तो कहेंगे सर x माइनस टू तो यहाँ है, यहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन यहाँ x माइनस थ्री है, x माइनस थ्री यहाँ भी रखना पड़ेगा ना आपको फिर, तो मैंने रख दिया। अब देखिए दोनों सेम चीजें हैं कि नहीं है। तो जो मैं मेथड बताया हूं कि सबसे बड़ा नंबर लेने के लिए इसलिए बताया हूं ताकि आपको जो उसके साथ जो मल्टीपल मिले वो छोटा मिले। ऐसा नहीं है कि कोई किन्हीं के दिमाग में सवाल है कि सर छोटे वाले को लेकर नहीं बना सकते हैं, छोटे वाले को भी लेकर बना सकते हैं, लेकिन उसमें क्या होगा, मल्टीपल ज्यादा मिल जाएगा आपको। ठीक है, इतना ही का अंतर है। अब हम बात करते हैं कि इसमें एक सवाल इस टाइप का पूछता है, जैसे एक सवाल मैंने लिखा है कि एलसीएम ऑफ टू नंबर दिया हुआ है कि दो नंबर का जो LCM है, LCM of two numbers is 24, दो नंबर का LCM 24 है। If one of them is 12 then find the possible, अच्छा कह रहा है if one number is 12 then find the Possible values for second number. कहने का मतलब सेकेंड नंबर क्या क्या संभव है, आपसे यही पूछ रहा है। आपको पता है क्या हो सकता है सेकेंड नंबर, तो आप मुझे बताइए, आपको इस सवाल क्या कर रहा है, फिर से देखिएगा, हिंदी मीडियम को सुनने की कोशिश कीजिए। बोल रहा है लघुत्तम समापवर्तक दो संख्याओं का 24 है, अगर उसमें से एक संख्या कितना है 12 है, तो दूसरी संख्या का क्या क्या मान हो सकता है, दूसरी संख्या का मान क्या क्या हो सकता है। तो इसका मतलब आपको ये बोला कि एलसीएम जो है ये 24 दिया हुआ है, लघुत्तम समावर्तक कितना है 24 है, पहली संख्या बोल रहा है 12 है। आप एक बार थोड़ा सा फैक्टर करने की कोशिश कीजिए ताकि आपको चीजें बड़ी छोटी छोटी चीजें जो इसके अंदर छुपी होगी वो बड़े बारीक दिख जाएगी। और इसको भी फैक्टर कर देते हैं तो दो गुना दो गुना तीन। ध्यान से देखिए एलसीएम क्या होता है, तो कहेंगे सर एलसीएम ऐसी संख्या होती है जो सबका गुणनफल होता है, यही होता है, सबका क्या होता है गुणनफल होता है या फिर मल्टीपल होता है। आप मुझे बताइए कि ये जो एलसीएम है इस एलसीएम में कितना तीन है, कितना दो है, तो कहेंगे सर तीन बार दो लिखा गया है, तीन बार, यहां पे दो ही बार है, मतलब जो दूसरा नंबर होगा, जो दूसरा नंबर होगा उसमें कितना दो होगा, तो आप सोचेंगे कि सर एक रख देते हैं तीन हो गया, लेकिन ये गलत बात, एक हम नहीं रखेंगे क्योंकि हमें तो दोनों में एक रखेंगे तो ये तो कॉमन से चला जाएगा, और फिर एक बचा हुआ लेंगे तो फिर दो का दो लेंगे। किसी भी हाल में हमें एक और बढ़ाना होगा, तो आप बढ़ाएंगे तो फिर ये एक यहाँ कॉमन से आ जाएगा, एक कॉमन से आ जाएगा तो दो ही मिलेगा। तीसरा के लिए कम से कम आपको यहाँ तीसरा लगाना होगा, तो ये आपका कंपलसरी हो गया। अब मुझे बताइए इन दोनों का एलसीएम कितना है, तो कहेंगे सर ये दो दो एक साथ आ गया, यहां दो बचा, यहां तीन बचा, चौबीस आ गया, बात खत्म हो गया। तो एक नंबर आपका ये मिल गया, कितना आठ। दूसरे नंबर पर विचार कीजिए, क्या दूसरा नंबर भी हो सकता है, तो कहेंगे सर सोचना पड़ेगा। आप सोचिए जरा क्या दिक्कत है, अगर आप तीन यहां लगा देते हैं तो तीन कॉमन होने के बाद भी तो एक ही बार लिखी जाएगी। तो मैंने तीन कॉमन वाला लिख लिया, दो यहां से कॉमन वाला लिख लिया, यहां से कॉमन वाला लिख लिया, ये दो बेचारा बच गया तो ये दो बच गया, मतलब एक नंबर ये भी आप लिख सकते हैं कितना, दो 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 और तीन, कितना हो गया चौबीस। अब आप सोचिए कि अगर आप कुछ भी इसमें और बढ़ाते हैं, अगर आप एक दो भी और बढ़ा देते हैं नहीं इसमें, क्योंकि ये तो फिक्स है, इसमें बढ़ाना है आपको, एक दो बढ़ा देते हैं तो आपका एलसीएम एक दो बढ़ जाएगा, क्योंकि यहाँ दो है, यहाँ तीन है, चार हो गया तो दो कॉमन एक्स्ट्रा आ जाएगा, तो हमारा एक दो बढ़ जाएगा तो एलसीएम चेंज हो जाएगा। अगर तीन आप एक और बढ़ाते हैं तो यहाँ तीन बढ़ जाएगा, एलसीएम बिगड़ जाएगा। आपको किसी भी हाल में, किसी भी हाल में आपके पास दो ही ऑप्शन बचे हैं, या तो ये नंबर आठ होगा या फिर आठ तिया चौबीस होगा। अब इस पे जो सवाल पूछता है वो ये नहीं पूछता कि वो नंबर क्या क्या होंगे, आपको कुछ सिचुएशन ऐसा दे देगा और बोलेगा कितने संभव मान हैं इसके। क्लियर? तो चलिए इस पर बात करते हैं।
एक सवाल ले रहा हूं, पूछा हुआ सवाल है, क्योंकि इसके बाद कुछ बताऊंगा फिर जाऊंगा एचसीएफ पे, ऐसा नहीं है कि एचसीएफ पे डायरेक्ट जाऊंगा। अभी आपको फ्रैक्शन का नहीं बताऊंगा, पहले एलसीएम फिर एचसीएफ फिर फ्रैक्शन पे आऊंगा, क्योंकि फ्रैक्शन में आपको दोनों चीजें का नॉलेज होना चाहिए। तो एक सवाल देखिए, पूछा हुआ सवाल है, मेंस का पूछा हुआ, सीजीएल का मेंस का पूछा हुआ सवाल है। कह रहा है कि LCM of two numbers is one seven, LCM of two numbers numbers is one seven two eight. बोल रहा है if one of the number, बोल रहा है दो नंबर जो है एलसीएम उसका कितना है सत्रह सौ अट्ठाईस है, और बोल रहा है पहला नंबर कितना है आपका, <clears throat> नहीं नहीं थोड़ा सा यहां मिस्टेक लिखा हुआ है, एलसीएम है इक्यावन सौ चौरासी और पहला नंबर है सत्रह सौ अट्ठाईस। बोल रहा है दूसरा जो नंबर है वो के है, तो आपको बताना इस के के संभव मान क्या क्या है। सवाल मैं अपनी भाषा में बोल रहा हूं, ठीक है, एग्जाम में एग्जैक्टली क्या पूछा गया था उस भाषा में मैं नहीं बात कर रहा हूं। मैं बोल रहा हूं सवाल कर रहा है कि सत्रह सौ अट्ठाईस और के दो संख्याएं हैं जिसका लघुत्तम समापवर्तक इक्यावन सौ चौरासी है, तो आप बताइए के के कितने मान संभव है, मतलब ऐसी कितनी संख्याएं हो सकती है यहाँ पे जिसके साथ सत्रह सौ अट्ठाईस और वो संख्याएं दोनों को मिला के एलसीएम इतना होगा। जैसा अभी मैंने बताया सेम है, इसमें थोड़ा सा नंबर आपको बड़ा दिख रहा होगा। तो सबसे पहले आप एलसीएम जो आपके सामने है इसको फैक्टर करेंगे, फर्स्ट नंबर को भी फैक्टर करेंगे, करेंगे कि नहीं करेंगे? करेंगे। देखिए मेरे साथ कीजिए, अगर इसको 9 से 27 अगर कर देते हैं तो 2 की पावर 6 हो जाएगा शायद ये, और 3 की पावर 3, 27 दूनी सत्तर अठारह चौंसठ, हाँ ठीक, तो ये आपका आएगा। इसका करेंगे तो देखिए 17 का 3 गुना ये है, मतलब ये सीधा 2 के पावर 6 गुना 3 की पावर 4 आ जाएगा। अब आप मुझे बताइए, ध्यान से देखिएगा, 2 की पावर 6 यहां, 2 की पावर 6 यहां, 3 की पावर 3 यहां, 3 की पावर 4 यहां। पिछले सवाल इस सवाल में क्या क्या दिक्कतें आ रही है वो बड़े अच्छे से समझिएगा। अब आते हैं सेकेंड नंबर पे, जिसके बारे में हम अभी विचार करेंगे और बताएंगे क्या क्या इसके मान संभव है। आप मुझे बताइए कि एलसीएम आपको 2 के पावर 6 बनाना है, ध्यान से सुनना है, एलसीएम आपको 2 के पावर 6 गुना 3 के पावर 4 बनाना है, तो 2 के पावर 6 यहां ऑलरेडी है, यहां नहीं भी रहेगी, मैं बोल दिया हुआ नहीं है, तो एलसीएम क्या मिलना चाहिए? तो कहेंगे सर अगर इस तरीके से आप बात करेंगे तो एलसीएम यही होना चाहिए ना, होना चाहिए कि नहीं? <coughs> लेकिन एलसीएम तो इतना है, 3 के पावर 4 है, ये तो चलिए ठीक है बराबर हो गया, ये तो बराबर नहीं हो रहा है।
तो आपको यहां पे तीन के पावर चार लगाना पड़ेगा। क्यों लगाना पड़ेगा आप समझिएगा। एलसीएम हमेशा क्या होता है, जब आप कॉमन लेने जाते हैं तो जो सबसे बड़ा सब नंबर होता है वहीं से हम शुरुआत करते हैं। हमने बताया था ना, जो सबसे बड़ा नंबर से स्टार्ट करेंगे तो सबसे बड़ा number three to the power three है कि three to the power four है, तो आप कहेंगे three to the power four है। तो इसका मतलब ये थ्री टू द पावर किसी संख्या के साथ तो लिखा गया होगा, अगर इसके साथ नहीं लिखा गया इसका मतलब इसके साथ लिखा गया होगा, तभी तो अब इन दोनों के LCM three to the power four होगा, होगा कि नहीं होगा? ठीक। अब बात करते हैं कि अगर यहां पे थ्री टू द पावर फोर है और ये संख्या इतना है, क्या इस दोनों का एलसीएम इतना होगा? तो आप कहेंगे हाँ सर। देखिए यहां से आपका क्या एलसीएम होगा, थ्री टू द पावर फोर, और यहां से क्या एलसीएम निकल जाएगा, अलग अलग दोनों का कर लीजिए, आ गया। इसका मतलब इसके वैल्यू से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, जो कमी थी थ्री की वो ये पूरी कर दिया। अगर आपके दिमाग में अभी भी इतना समझाने के बाद ये लग रहा है कि सर यहाँ एक ही तीन लेंगे, एक तीन हम नहीं ले सकते हैं, तीन तीन तक तो कॉमन ही आ जाएगा, तीन के पावर तीन है तो तीन पावर लेंगे तब तक तो कॉमन ही आ जाएगा, कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा इससे। एक पावर बढ़ाना पड़ेगा मुझे तब जाके ये three to the power four होगा। तो यहाँ पे पावर कितना हो जाएगा, three to the power four. Clear? हालांकि इससे उतना ज्यादा मतलब नहीं, मतलब इससे है कि two to the power six का लेना ना लेना बात बराबर है, क्योंकि जो सबसे ज्यादा होगा वही एलसीएम में जाएगा। तो ये नहीं है मतलब टू की पावर जीरो है। अगर लेंगे तो पावर एक ले लेंगे, आप दो भी पावर ले लीजिए, आप पावर तीन भी ले लीजिए, आप पावर चार भी लीजिए, आप पावर पांच भी लीजिए, आप पावर छह भी लीजिए, कोई भी पावर आप लेंगे दो का, अगर ये लेंगे तो भी आपका एलसीएम यही आना है, ये लेंगे तो भी एलसीएम यही आना है। लेकिन ले सकते हैं आप इन सारे को। कितने ले लिए आपने, जीरो से लेकर छह तक कितने ले लिए आपने, सात। और ये एक ऑप्शन आपका था कि कितने नंबर संभव है, के, के कितने मान संभव है, तो सात, एक दो तीन चार पांच छह सात। क्लियर? तो एलसीएम का ध्यान रखना है हमेशा, फैक्टर मेथड का। 244 मैंने लिख दिया, नहीं 244, 240 लिख दिया। इसका फैक्टर आप करेंगे तो आपको आठ दूनी सोलह हो जाएगा, दो की पावर चार और तीन गुना पांच होगा ना। अगर मान लीजिए यहां पे कितना है, 180 है, तो दो आ जाएगा कि पावर दो, और चार से करेंगे तो कितना आ जाएगा, नब्बे दो पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस। ठीक है। तो मैं ये बोल रहा था कि एलसीएम जब आप लेंगे तो अब देखिए बता रहा हूं, अभी तक तो मैं बताया आपको क्या चीज कि आपको क्या करना है, तो आपको करना है कि सबसे जो कॉमन है उसको लेना है, फिर बचा हुआ को लेना। अब मैं बता रहा हूं कि जब आप फैक्टर के रूप में लिख दे रहे हैं तो जो सेम चीजें आपको मिली है इसका सबसे बड़ा ले लीजिए, क्योंकि कॉमन अगर आप लेंगे कॉमन लेंगे तो बचा हुआ भी तो लेना पड़ेगा, मतलब किसी भी हाल में ये तो रखना पड़ेगा। याद कीजिए मैंने बोला था LCM क्या होता है, ये दोनों का LCM क्या होगा, आप ये इस पर फोकस कीजिए। तो कहेगा सर बड़ा वाला ही तो LCM होगा, आपने तो बोला था कि बड़ा नंबर होगा या तो फिर उसी का मल्टीपल होगा, तो इन दोनों सिमिलर टाइप के नंबर तो इतना ले लिया। इन दोनों का LCM क्या होगा, तो कहेंगे sir three to the power two, और इसका LCM क्या होगा, तो कहेंगे सर पांच के पांच। तो ये तरीका से बता रहा हूं, इस तरीके से समझने की कोशिश कीजिए इसको। अब एक आपको इस तरीके का भी सवाल बताता हूं कि अगर कभी कभार क्या होता है कि आप सवाल बनाते हैं तो आपको थोड़ी सा कॉमन लेने में दिक्कत होता है, वो आपको कभी भी हो जाता है, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन होते हैं तो भी और नहीं होते हैं तो भी। कैसे होते हैं, क्या क्या सवाल होता है, आप देखिए आपके सामने सवाल आता है कि LCM आपको लेना है, किसका LCM पता करना है, LCM of x square by z, x by z square और एक्स बाई स्क्वायर जेड, इन तीनों का LCM आपको बताना है। दूसरी चीजें हैं कि आपको LCM बताना है एक्स पावर टू, एक्स की पावर सिक्स, एक्स की पावर सेवन और एक्स की पावर टेन का। तीसरा नंबर बताना है LCM a square b square, a cube b square, a cube b cube और ए क्यू बी फोर का। एकदम बड़े ही आराम से आपको समझना है, मैंने कुछ नहीं बोला, मैंने बोला जहां भी आपको इस तरीके की चीजें दिख रही है, पावर वाली चीजें, जहां भी पावर वाली चीजें दिख रही है तो आप बताइए सेम बेस वाला कौन है, ये है, इसमें सबसे बड़ा कौन सा दिख रहा है वो आप ले लीजिए। बस ध्यान रखना क्या सेम पावर हो गया तो अब ये नहीं सोचना कि उसका मल्टीपल होगा क्या होगा, फिर वो वाला लगाना है कि जो सबसे बड़ी संख्या है वही आपका LCM वही लसा होगा। तो आपका ये एक्स स्क्वायर हो गया। बाई में से क्या है तो कहेंगे सर बाई स्क्वायर, जेड में से क्या है तो कहेंगे सर जेड स्क्वायर, तो ये आपका LCM हो गया। यहाँ पे बात कीजिए, ए का मैक्सिमम पावर कितना आ गया, दो तीन तीन तीन, ए का तीन आ गया, बी का दो दो तीन चार, बी का चार आ गया, खत्म। यहां पे बात कीजिए एक्स का कितना है, दो छह सात दस, कितना हो गया दस। जो सबसे बड़ा पावर है आपको उसी पे फोकस करना, वही आपको LCM देगा। क्लियर है? अब देखिए बात करते हैं कि LCM, एक सवाल और लेते हैं इसी पे, ये भी पूछा हुआ ही सवाल है, उसके बाद एक दो पॉइंट आपको हम बताएंगे अभी। इस बार आपका जो आपको जो क्लास मिलने वाला है, जितना भी क्लास मिलने वाला है LCM HCF का, छोटा छोटा क्लास दूंगा, बहुत बड़ा क्लास नहीं दूंगा, छोटा छोटा क्लास मिलेगा आपको। मतलब कोशिश करूंगा कोई क्लास एक घंटे तक नहीं पहुंचे, इसलिए ताकि आपको धीरे धीरे पढ़ने को मिले और अच्छी चीज़ें पढ़ने को मिले और आपको समय मिले सब कुछ बनाने का। आपके पास जो भी बुक्स है उसका आप बनाना शुरू कर दीजिए, जो असाइनमेंट है आप याद कीजिए कि आपको LCM बता दिया, अभी HCF बता दूंगा, जब दोनों का कुछ कंबाइंड पॉइंट्स बताऊंगा उसके बाद आप उस लेवल पे पहुंचेंगे कि आप सवाल को हिट कर सकते हैं, क्योंकि आपको बुक में बहुत कम सवाल ऐसे होंगे जहां पे आपको सिर्फ एलसीएम निकालना होगा। बोल रहा है LCM of 150, 144 and x is 10800। अब पूछ रहा how many values are possible for x. अब आपसे पूछ रहा है कि x के कितने संभव मान हैं। देखिए ये मैंने अपने तरफ से लिखा है, मतलब वर्डिंग को कॉपी नहीं कीजिएगा, सवाल समझिए एक बार से ध्यान से। बोल रहा है 150, 144 और एक संख्या x, इन तीन संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक 10,800 है। तो आपको बताना है x के कितने मान संभव है। पिछले सवाल जो पूछा हुआ था उसमें दो नंबर सिर्फ थे, ये जो सवाल बोल रहा है इसमें तीन नंबर्स की बात कर रहा है। तो अब इसमें क्या करेंगे, एक बार ट्राई कीजिए, क्योंकि आपको लगता होगा कि सर एक बार देख लिया तो आपको लगता होगा हाँ सर कर लेंगे कर लेंगे। एक बार ट्राई कीजिए। इसमें मैंने बोला पहली संख्या 150 है, दूसरी संख्या 144 है और तीसरी संख्या मैंने बोला x है। हमें यही पता करना है कि इसके कितने मान संभव है और इन तीनों का जो एलसीएम है वो कितना है, तो कहेंगे दस सौ दस हजार आठ सौ है। अब इसको आप फैक्टर करेंगे 10,800 को, तो आपको जो मिलने वाला देखिए यहां से आपको क्या मिलेगा, दो की पावर दो और पांच की पावर दो। <clears throat> नंबर सिस्टम बताया था ना कैसे फैक्टर करते हैं। इसको देखिए 27 का चार गुना है, 27 होता है तीन का तीन और चार गुना मतलब दो का दो, तो आपको यहां से मिल गया दो की पावर चार गुना तीन की पावर तीन और गुना पांच की पावर दो। ये आपको एलसीएम निकल कर आया। 150 का करेंगे तो आपको इसमें दो कितना है तो कहेंगे सर एक, तीन कितना है तो कहेंगे सर एक, ठीक है, और बचा क्या है तो कहेंगे सर पांच ही तो दो बार है, है ना। अब पांच स्क्वायर लिख लेते हैं, उधर स्क्वायर लिखा है तो। अभी ये बात कीजिए 144 का, तो आप 144 में देखिए कितना है, नौ है कि नहीं है, तो कहेंगे हाँ सर नौ है। नौ के अलावा क्या है, तो कहेंगे सर दो चार बार है, और नौ को आप लिखेंगे कितना, तीन का पावर दो। अब आप ध्यान दीजिए कि आपको एलसीएम करना है दो की पावर चार। ध्यान से बड़े अच्छे से, थोड़ा सा क्विक चलेंगे इसमें, फास्ट चलेंगे ताकि आपको जो पकड़ में आना है वो बड़े अच्छे से पकड़ में आ जाए, आपको ये नहीं लगे कि बहुत लंबा होता है। दो की पावर चार हमें चाहिए, दो की पावर चार हमें यहाँ से मिल गई, हमें दो की पावर चार की जरूरत नहीं है, मतलब जीरो से चार तक की कुछ भी लेते हैं इसकी जरूरत हमें नहीं है। पॉइंट नंबर वन, कुछ भी ले लेते हैं फर्क नहीं पड़ेगा, जरूरत नहीं करने का मतलब इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ले ना ले कोई फर्क नहीं, हमें मिल गया दो की पावर चार। तीन की पावर तीन हमें कहीं मिल रही है, नहीं मिल रही है, तो तीन की पावर तीन लेना मस्ट है, तभी ना ये काम करेगा। दो की पावर तो इसके साथ खत्म हो गया, तीन की पावर तीन क्या हो गया, हमें लेना जरूरी है, यहाँ है। पांच की पावर दो ले ना ले कोई फर्क नहीं पड़ता है, पांच की पावर दो ले नहीं लेना है कोई फर्क नहीं पड़ता, मतलब जीरो से दो तक इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
ये कंपलसरी है, ध्यान रखना, ये कंपलसरी है, इसको लेना ही लेना है। अब इसके साथ इसका कुछ ले या नहीं ले कोई फर्क नहीं पड़ता है। मतलब इसमें आपसे पता करना है कि कितने पॉसिबल हैं। तो आप मुझे बताइए जीरो से चार तक में कुछ भी नंबर होगा तो कितना नंबर होगा, तो कहेंगे सर पाँच। जीरो से तीन तक कुल मिलाकर कितना नंबर होगा, तो कहेंगे सर तीन। इसका मतलब ये पांच और ये तीन दोनों मिलके कितना बनेगा, जोड़ना नहीं है, दोनों को एक साथ बात हो रही है, तो कितना बनेगा पंद्रह। तो ऐसे पंद्रह कॉम्बिनेशन बनने वाले हैं, याद है ना, पंद्रह कॉम्बिनेशन ऐसे बनने वाले हैं जहां पे हमें नंबर बदल बदल कर मिलने वाला है, और यही वो पंद्रह अलग अलग तरह के एक्स के मान क्रिएट करेगा। मतलब एक्स का पंद्रह तरह का वैल्यू मिलेगा एक्स के लिए। एक्स पंद्रह तरह का नंबर है, पंद्रह डिफरेंट नंबर है एक्स। क्लियर? अब यहां पे क्या और वो आपसे पूछ सकता था, जरूरी नहीं है कि आपसे यही पूछता कि वो कि एक्स के कितने संभव मान है। आपको ये दे देता और बोल देता कि एक्स जो है, एक्स जो है ऑलवेज किस नंबर से डिविजिबल होगा। तो आप देखिए एक्स में ये लेना कंपलसरी था, मतलब एक्स जो भी होगा वो सत्ताईस का गुणज होगा, सत्ताईस का गुणनफल होगा, सत्ताईस का मल्टीपल होगा, मतलब वो जो भी एक्स होगा वो सत्ताईस से कटेगा। क्लियर? सवाल ये ध्यान रखना इस चीज को। अब आते हैं कुछ कंक्लूजन वाले पॉइंट पे, एलसीएम के कुछ कंक्लूजन वाले पॉइंट पे ध्यान रखना है। उस कंक्लूजन वाले पॉइंट पे आपको बताया क्या क्या चीज। सबसे पहले मैं बोर्ड पे भी लिखूंगा, आपको बताया कि को प्राइम नंबर्स जब भी आपके सामने आता है उसका एलसीएम जो होता है क्या होता है, दोनों का गुणनफल होता है। होता है कि नहीं? ध्यान दीजिए, LCM of co prime numbers बराबर क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट लिख दें, गुणनफल, प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स, मतलब LCM of A and B बराबर क्या हो गया, ए गुना बी। कब होगा ऐसा, जब ए और बी क्या होगा, को प्राइम नंबर होगा। दूसरी चीज है कि एलसीएम जो होगा, LCM is always multiple of larger number या लार्जेस्ट नंबर, जो भी बोलिए। लघुत्तम समापवर्तक हमेशा सबसे बड़ी संख्या का गुणज होगा, सबसे बड़ी संख्या का क्या होगा, गुणज होगा या गुणनफल होगा, मल्टीपल होगा। एक पॉइंट है। दूसरा पॉइंट, पहला पॉइंट मैंने क्या बोला, जो सह अभाज्य संख्या है उसका एलसीएम हमेशा उन संख्याओं का, दोनों संख्याओं का क्या होगा, गुणनफल होगा, सीधे संख्या को गुणा कर देना है। तीसरी बात है कि LCM of A X and B X, ध्यान देना है, where A and B are co prime, numbers, क्या हो जाएगा एलसीएम? ए गुना बी गुना एक्स। आपको बताया था ना, जो कॉमन है उसको एक बार लिखेंगे, जो बच जाएगा उसको लिखेंगे। मतलब कभी भी आप एलसीएम को थोड़ा सा छेड़ने की कोशिश करेंगे, थोड़ा सा छेड़ने की कोशिश करेंगे कि एग्जाम्पल यहाँ पे समझिए कि 12 और 15 का एलसीएम आप निकालने की कोशिश करेंगे तो 4 गुना लिखेंगे 3 और इसको लिखेंगे 5 गुना 3। जैसे ही आप कॉमन चीजें हटाएंगे, जो संख्या जो दो बचेगा कॉमन हटाने के बाद, जो कॉमन हटाने के बाद बचेगा वो हमेशा क्या बचेगा? को प्राइम बचेगा। हमेशा क्या बचेगा? को प्राइम। क्यों? क्योंकि हमने कॉमन को तो खत्म कर दिया, अब दोनों में कॉमन बचा ही नहीं, और इसी को तो को प्राइम बोलते हैं, बोलते हैं ना। सहअभाज्य संख्या कब बोलते हैं? जब दोनों के बीच कुछ भी कॉमन नहीं रहता है, फिर वन कॉमन रहता है। क्लियर? तो ये आपका दूसरा पॉइंट था। अब एक पॉइंट और इसी को दूसरे तरीके से लिख रहा हूं कि LCM of numbers is always equal to और greater than the larger number. LCM जो भी होगा वो सबसे बड़ी संख्या के बराबर होगा या फिर उससे भी बड़ी होगा। देखिए बोलने में लगता है छोटा, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, लघुत्तम समापवर्तक, सबसे छोटी संख्या, लेकिन वो सबसे छोटी संख्या क्या होती है? कॉमन होती है, और जो रिजल्ट आता है वो क्या होता है? सबसे बड़ी संख्या होती है। आप इसको ऐसे भी समझिए कि जब छोटी संख्या निकालने बोलेगा तो हम बड़ी संख्या निकालेंगे, और बड़ी संख्या निकालने के लिए गुना करना पड़ता है, इसलिए इसमें गुणनफल का भी इस्तेमाल होता है। क्लियर? पॉइंट क्लियर है? तो अब यहाँ पे हम ज्यादा नहीं अब खींचने वाले हैं, अब यहाँ पे हम बात को खत्म करने वाले हैं। यहाँ पे हम इस क्लास को क्लोज कर रहे हैं। नेक्स्ट क्लास में हम एचसीएफ लेकर आएंगे। एचसीएफ में भी अच्छी अच्छी चीजें बताऊंगा, जैसे इसमें एलसीएम निकालने का छोटा सा तरीका बताया, एचसीएफ में मैं ऐसे ही कुछ चीजें लेकर आऊंगा, कुछ सवाल एक दो लेकर आऊंगा। एचसीएफ का कॉन्सेप्ट कंप्लीट होने के बाद LCM HCF का कंप्लीट कॉन्सेप्ट जो स्टार्ट होगा फ्रैक्शन के एलसीएम और फ्रैक्शन के एचसीएफ से, और उसके साथ हम बहुत सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं, और असाइनमेंट भी आपको इस क्लास के बाद प्रोबेबली नेक्स्ट क्लास के टाइम तक असाइनमेंट मिल जाएगा, और क्लास का टाइमिंग आपको पता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक वीडियो को देखिए, पसंद आता है तो शेयर भी कीजिए, लोगों को जोड़िए, और इंतजार कीजिए नेक्स्ट क्लास का। Thank you.